सुप्रीम कोड ने क्या है कि जम्मु कश्मीर दे विशेश दर्जे नू खतम करनली आर्टिकल 376 टॉंस सबंदी केंदर दा फैसला सविदान दे दारे विच सी अते इसले केंदर दी फैसले ते स्वाल चुकना सही नहीं है चीफ जस्टिस डी वाई चंदर चूड दे अगवाई वाले पांज मेंबरी बेंच वलो दिता गया फैसला सुनोंधिया उनने किहा कि आर्टिकल 371 एक अस्थाई विवस्था सी अते जम्मु कश्मीर पारदा अनिकडवा आंगे उनने किहा कि राष्टपती कोल आर्टिकल 372 फैसला लेंदा अधिकार है अते सरकार वलो पांज अगस 2019 नू लिया गया इस्तबदी फैसला सैसी अते इनने साला बाद इस दी वैद्दा ते बैस टुक भी नहीं है Iphone 2 on the ground that the power under article 370 1d cannot be issued to apply all the provisions of the constitution to the state of Jammu and Kashmir we have held that all provisions of the constitution can be applied to Jammu and Kashmir through the exercise of power under article 370 1d चीफ जस्टिस चंद्र चूडने के हां कि जम्मु कश्मीर वेच राजता दरजा जल्दी बहाल होना चाहिदा है चौन कमिशन नो निर्देश डिता गया है कि 13 स्तंबर 2004 तक ओथे चोना होनिया चाहिदा है